नमस्कार दोस्तों, Manu's creative garden में आपका स्वागत है। सबसे पहले आपको गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं टॉपिक से हट के दो बात कहना चाहूँगी। देखिए, अगर नेचर है, प्रकृति है तो हम हैं, वरना हमारा भी कोई वजूद नहीं है। तो हमें नेचर की सुरक्षा करनी चाहिए, प्रकृति को बचाना चाहिए, हमें पर्यावरण को साफ सुथरा रखना चाहिए। आज जंगल हैं, कट रहे हैं, नदियां प्रदूषित हो रही हैं, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ये सब लगातार जंगलों को काट कर, पेड़ों को बिल्कुल मिटाकर बनाए जा रहे हैं। कहीं ना कहीं हम ही इनके जिम्मेदार हैं। पहले लोग नीम की छाया में अपनी थकान दूर करते थे, लेकिन आज एसी है। लेकिन हम भूल रहे हैं कि एसी से निकलने वाली सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये हमारी ओजोन परत को खा रही है। तो ज़्यादा ना कहते हुए आज मैं इस वीडियो में आपको एक नेचुरल हैंगिंग बास्केट बनाना बताऊंगी, तो वीडियो को आप पूरा देखिए। ये देखिए, आज मैं आपको एक नेचुरल हैंगिंग बास्केट बताने जा रही हूँ, DIY, जो कि बिल्कुल दो चीज़ों से बना है। सूखी लकड़ियों और रस्सी से मैंने इसको तैयार किया है। ये देखिए, ये सूखी हुई लकड़ियाँ हैं और इनसे ही मैं एक ऐसी बास्केट बनाऊंगी जो देखने में भी सुंदर है और जिसे बनाकर मुझे बहुत खुशी हुई है। तो जो मेरे पास ये सूखी लकड़ियाँ थी, सबसे पहले मैं इनको कट कर लूँगी। पहले सबसे बड़ी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, इसी तरह से कई तरह से छोटी बड़ी लकड़ियों को काट कर मैं इस बास्केट को कैसे तैयार करती हूँ, आप ध्यान से देखिए। सबसे पहले मैंने ये एक कटर लिया और इस कटर से मैंने इनके दोनों किनारे इक्वल करे और जो टेढ़ी मेढ़ी लकड़ियाँ थी उनको बराबर कट करके मैं इस बास्केट को बनाऊंगी। और इसमें प्लांट लगाकर सच मानिए आप, इतनी खूबसूरत ये बास्केट लगी। हम मार्केट से प्लास्टिक की हैंगिंग बास्केट लाते हैं, लेकिन इनको हम वेस्ट मटेरियल से अपने घर में ही किस तरह से बना बना सकते हैं, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, थोड़ा मुश्किल होती है। इन जो ये लकड़ियाँ हैं, सूखी लकड़ियाँ हैं, इनको काटने में मुझे थोड़ा दिक्कत हुई क्योंकि मेरे पास वो आरी जिससे लकड़ी कटती है वो नहीं थी। ये मैंने एक दस रुपये का ये लोहे का पत्ता मंगाया था और इसी से ही मैंने सारी लकड़ियों को कट किया। तो आप देखें, इस तरह से कट करने के बाद और सिर्फ दो चीज़ों की हेल्प से ही मैंने ये बनाई है। इसमें ना कोई पेंट करने की ज़रूरत है, ना इसमें किसी कलर की ज़रूरत है और बड़ी ही जल्दी ये बनके तैयार हो गई है। तो देखिए, थोड़ा मुझे मेहनत लगी इसमें इन लकड़ियों को कट करने में, लेकिन जब ये बास्केट बन के तैयार हुई तो यकीन मानिए दिल खुश हो गया देखकर। और इस तरह के DIY बनाकर हम अपने गार्डन को डेकोरेट भी कर सकते हैं, अपने पर्यावरण को भी बचा सकते हैं। तो आज के दिन हमें कोई ना कोई प्लांट अपने घर में अवश्य लगाना चाहिए। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इन्हें किस तरह से कट कर रही हूँ। और काफ़ी मुझे टाइम लगा इनको कट करने में। मैं स्पीड बढ़ाकर आपको दिखा रही हूँ। आपको लग रहा है कि बहुत जल्दी हो गया, लेकिन नहीं, इसमें मुझे काफ़ी टाइम लगा बनाने में। और इस तरह से धीरे-धीरे मैंने इन सभी को कट कर लिया। ये देखिए, सूखी हुई लकड़ियाँ थी तो इनमें मुझे टाइम लगा इनको कट करने में। और इस तरह से मैंने ये कुछ लकड़ियाँ पहले से ही कट करके रखी हुई थी। ये देखिए, और अब आप ध्यान से देखिए मैं इसको किस तरह से बनाती हूँ। तो अब मैंने ली है ये रस्सी। ये देखिए, ये रस्सी मेरे पास पहले से भी पड़ी हुई थी और आप इसे मार्केट से भी मंगा सकते हैं अगर आपके पास नहीं है। और ये सूखी लकड़ियाँ आपको पार्कों में या अगर आपका गार्डन है तो उसमें भी आपको ये सूखी लकड़ियाँ मिल जाती हैं। ये देखिए, और इस रस्सी से मैंने इक्वल मात्रा में बराबर दूरी पर दो लकड़ियाँ लेकर इस तरह से इनके सिरों को बांध लिया है। और किस तरह से मैंने इनको बांधा है आप ध्यान से देखिए। ये देखिए, इस तरह से पहले आप एक थोड़ा आइडिया ले लीजिए और मैं स्पीड कम करके दिखा रही हूँ ताकि आपकी समझ में आ जाए। ये देखिए, इस तरह से हमें इन दोनों को बांधना है। थोड़ा हम ये आइडिया ले लेंगे कि इस तरह से बराबर दूरी पर ये रस्सियाँ काट कर इस तरह से दोनों सिरों को हम एक दूसरे के बांध देंगे। और इसमें सबसे मेन बात है, जो ये आप गांठ लगाएंगे इसको थोड़ा टाइट करके लगाइए, क्योंकि जब हम इसमें और लकड़ियाँ लगाते हैं तो प्रेशर पड़ने के साथ ये जो हमने इधर इसको गांठ लगाई है ये खुल जाती है। तो इसे आप थोड़ा टाइट करके बांधिए। ये देखिए, और दूसरा सिरा भी हम दूसरी लकड़ी से इस तरह से बांध लेंगे।
और इसमें दो गांठें लगाई हैं, अच्छी तरह से टाइट करके इसको बांधिए आप, वरना पूरी बनने के बाद ये प्रेशर पड़ने के साथ ये पूरी खुल जाती है और इस तरह से हमें इसे क्रॉस करना है। और दूसरा सिरा भी हम इसी तरह से बांध लेंगे। ये देखिए, दोनों सिरों को मैंने इस तरह से बांध लिया है और ये बार बार मेरी लूज हो रही थी तो इसे मैंने खूब अच्छे से टाइट किया है। इसमें इसी बात का ध्यान रखना है कि दोनों सिरे आपको खूब अच्छी तरह कस कर बांधने हैं। ये देखिए इस तरह से। अब हम इनको किस तरह से क्रॉस करेंगे, ये देखिए ऐसे ऐसे करके हम इनको रख लेंगे। और जो हमने ये छोटी छोटी लकड़ियों को कट किया था, इनसे अब हम ये बास्केट बनाएंगे। ये देखिए दो लकड़ियाँ ली और हम इसे नीचे से नीचे से लाकर इस तरह से दोनों सिरों पर टाइट करके लगा देंगे। ये देखिए सबसे पहले बड़ी, फिर इससे छोटी, फिर इससे छोटी, इस तरह से जब आपको इसको बनाएंगे तो आपको ये आइडिया हो जाएगा किस तरह से करना है। और चारों तरफ इसी तरह से हम इन लकड़ियों को लगाते जाएंगे। और देखिए मैंने किस तरह से मैंने नीचे की साइड से ये लकड़ियाँ निकाल कर फिक्स की हैं इसमें, ये देखिए। और दूसरी भी इसी तरह से लगाएंगे। और जितनी हम इसमें लेयर लगाते जाएंगे लकड़ियों का साइज उतना ही ये छोटा होता जाएगा। और इसमें हम किसी प्लांटर को भी रख सकते हैं और इसमें नेट डालकर हम प्लांट भी लगा सकते हैं। दोनों ही तरह से हम इसका यूज अपने गार्डन में कर सकते हैं। और आप ये ध्यान से देखिए मैंने इसको किस तरह से मैं इन लकड़ियों को लगा रही हूँ। और मैंने स्पीड इसलिए कम कर दी है ताकि आपको अच्छे से ये समझ आ जाए कि मैं इसे किस तरह से बना रही हूँ। और जितनी हाइट होती जाएगी उतना ही लकड़ियों का साइज ये छोटा होता जाएगा और अपने आप ही ये काफ़ी टाइट ऊपर से हो जाती है। और मेरा कहने का मतलब ये है, बनने के बाद इसमें लकड़ियाँ इस तरह से फिक्स हो जाती हैं तो इनके खुलने का डर बिल्कुल नहीं रहता है, अच्छे से ये इसमें सेट हो जाती हैं। इस तरह से आप छोटी बड़ी जिस भी साइज़ की आप ये बनाना चाहें उस साइज़ की आप इसको बना सकते हैं। उसी हाइट की आप इन लकड़ियों को लीजिए और ध्यान से धीरे धीरे इस तरह इन लकड़ियों को फिक्स करते जाइए। और आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि मैं किस तरह से इनको लगा रही हूँ।
और चारों तरफ हमें लेयर बाय लेयर ये लगानी है। ये देखिए, और मुझे तो ये बास्केट बहुत ही अच्छी लगी और देखने में भी ये एकदम नेचुरल बास्केट है और सच में ही ये नेचुरल है। इसमें कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं आया, सिर्फ दो चीज़ों से बन के तैयार हुई है और कोई कलर नहीं करना, इसमें पेंट का झंझट नहीं है और नेचुरल लुक ही इसका बहुत ही खूबसूरत है। ये देखिए दोस्तों, और मैं अपने गार्डन में हमेशा वेस्ट मटेरियल से ही इस तरह की हैंगिंग बास्केट तैयार करती हूँ। और मेरे गार्डन में कोई भी आप मार्केट से लाई हुई जो प्लास्टिक की बास्केट होती हैं, प्लांटर होते हैं, आपको नहीं दिखाई देंगे। ये देखिए, सबसे छोटा साइज़ ये ऊपर की साइड आ जाएगा और इसको आराम से आप निकालिए, क्योंकि अगर ज़रा भी जल्दबाजी हमने की तो ये सारी ही इनका जो ये सेटिंग है सारी ही ये ख़राब हो जाएगी। ये देखिए, आराम से मैंने इसमें, और ये थोड़ी सी जगह जो खाली बची है इसको भी हम छोटी सी इस जो ये लकड़ियाँ हैं इससे मैं इसको कवर कर दूँगी। ये देखिए किस तरह से मैं बना रही हूँ। तो आप कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा और कैसी आपको मेरी Natural Hanging Planter जो ये मैंने बनाया कैसा लगा। आप भी ट्राई कीजिए अपने गार्डन में इस तरह का। ये देखिए, और इस तरह से हम इनको सेट करते जाएँगे। जब आप इसे बनाएँगे तो खुद ब खुद आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से हमें ये सेट करनी है। और मैंने तो ये ज़्यादा बड़ी नहीं बनाई है, लेकिन आप इसे जितना भी बड़ा बनाना चाहें, लकड़ियों का साइज़ उतना ही बड़ा लेके इसकी हाइट या छोटी बड़ी आप इसको बना सकते हैं। ये देखिए, और अच्छे से इसे सेट कर लीजिए। और ये देखिए हमारी हैंगिंग बास्केट बन के तैयार है। और अब दो चारों सिरों को मैं ये इस तरह से रस्सी से बांध दूँगी। आप देखिए कितनी सुंदर ये लग रही है। और अब इसमें मैं नेट का टुकड़ा डाल के मैंने इसमें लाइट वेट सॉइल डाली है, बिल्कुल हल्की कोकोपीट, सैंड और थोड़ी सी मात्रा मैंने मिट्टी की, और मैंने इसमें विंटर के फ्लावरिंग प्लांट्स लगा दी हैं। तो आप बताइए कि ये मेरी Natural Hanging Basket आपको कैसी लगी।
और कितनी जल्दी ये बनके तैयार हो गई है। मुझे तो ये बहुत ही खूबसूरत लगी और मैंने इसमें वर्बीना का लगाया है, डेंथस लगाया है। और ये देखिए हैंग करती हुई भी ये कितनी सुंदर लग रही है। एक साइड मैंने इसमें टर्टल वाइन लगा दी है और मुझे तो ये बहुत ही अच्छी लग रही है। ये देखिए, और मैं इस तरह की काफ़ी सारी और भी हैंगिंग बास्केट बनाकर अपने गार्डन में हैंग करूँगी। और दोस्तों, आप आगे भी मेरी वीडियो देखते रहना, मैं ऐसे ही नए आइडियाज़ आपके साथ शेयर करूँगी। और और आज के दिन मैं एक ख़ास काम और करने जा रही हूँ। मैंने बहुत समय पहले छोटे-छोटे जो ये प्लास्टिक के गिलास होते हैं, इनमें मैंने कटिंग को ग्रो किया था आज के दिन के लिए ही, क्योंकि आज मैं इनको करने वाली हूँ गिफ्ट जो मेरी फ्रेंड्स हैं और उनको मैं ये दूँगी, क्योंकि आज के दिन हमें भी कुछ ना कुछ इस तरह के गिफ्ट देने चाहिए एक दूसरे को, और हमें खुद भी कोई ना कोई प्लांट अपने गार्डन में ज़रूर लगाना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, ये मेरी जेड प्लांट की कटिंग है, ये पांडा फाइकस है, ये दूसरा फाइकस है और काफ़ी समय पहले मैंने ये कटिंग लगा दी थी और अच्छे से इनमें रूट्स भी बन गई हैं और काफ़ी हेल्दी ये मेरी अब प्लांट बन गई हैं। ये देखिए काफ़ी बड़ी-बड़ी ये कटिंग हो गई हैं और मैं इन्हें करूँगी अपनी फ्रेंड्स को गिफ्ट। आज के दिन आप भी छोटे-छोटे प्लांट्स इस तरह से गिफ्ट कीजिए और अपने गार्डन में भी नए प्लांट ऐड कीजिए। ये देखिए काफ़ी अच्छी हेल्दी, और ये इस तरह की पोलोथीन में भी मैंने ये कोलियस की कटिंग लगा रही रखी है और आज इन सबको दूंगी मैं। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, happy gardening.